मोदी जी का गैरंटी तो बहुत मजबूत वाला गैरंटी है, ए मोदी जी का गैरंटी वालो, क्या मोदी जी गैरंटी लेंगे, फिट से पढ़ते ही कि ने पढ़ते ही जरा बता के दिखा दो, बताओ, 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 पढ़ते ही कि ने पढ़ते ही है मोदी जी का गैरंटी और और जर्वाने चलें ऑप तो खुदी कबजा इन पे बात में दम बात में दम है आप यह आफी पे हो गया कर आप इस बात का नहीं है कि हम लोग विपक्ष में आगे हमको तो खुशी है कि उन 17 महीनों में जो देश में किसी सरकार ने वी किया उसको हमारी मांगरदबंदन स आपने चलाया था उसको जरूर आगे चलाये नौकली बाटी जो गांधी मैदन से आपने अलांद किया था लेकिन के कई को भी पहचानी कौन-कौन के कई बैठा हुआ है आपके जो आप जंदा ले करके चले थे ति मोदी जी को देश मेरोकना है आपका भतिजा जंदा उठा क करके मोदी जी को भी हार में रखने करता हुआ है तो आज पाज पाटी जो है मां लेकिन हम तो कहना चाहते है आड़े दीन आपकी मां हुए औरिजिनल तो आप तो पहले हमारे दल में ही थे अच्छा लिए चीए से अच्छा की लिए कि जनता तो इस बात को जानती है हमें खुशी है कि साथ में दो डिपी सियंब ने और विजे सिराच सिर्फी डिपी सियंब ने इंब स्पिकर पर प्तीजों नेता विरोधी बल भी रह लिए और ऱिप्तीई सियर्टीफ थ सि रह लिए इनों ने थी दिया एक टरस में तीन तीन पत जिदि दल भी था लिए और आप के दिमाग में आया था कि आप एक तरम में एक तरम में स्पीकर भी दिप्टी सियम भी और नेता विरोधी दल भी आप बन गए तो इसके लिए आप तीनों लोगों को विशेश तोर पे हम बधाई देना चाहते हैं माने मुख्यमंत्री जी हमारे लिए आदर निर्थे हैं और हमेशा रहेंगे हम इनकी इज़त हमेशा करते आये हैं और करते रहेंगे और हम तो कई बार इनके नेत्वत्प पर काम करने का मौका मिला और हम लोग ने काम किया है मिल करके, त्समें कोई दो रहे हैं आगे हम सारी बात को भी हम अपने आप लोगों के समख जो है रखने का काम करेंगे अब कई बार माने मुक्मत्ी जी जो है इस बात को बोलते रहें कि तुम मेरा बेटा जैसा हो, कई बार बोलते हैं और हम भी अपना मानते हैं, प्ले गाजेन मानते हैं और आप लोग 행वान राम करते हैं हमाप सबके मन में तो राम हैं , लेकिन एक लेका समझना पड़ेगा हम तो नित्रीज जी को एक दश्रत जो पिता है उनके रूप में ऐसा गार्जन मानते हैं कि भाई कई बार जो है इन्हों ने कई बार आप लोगों के सामने भी बुलग आप तो यही करेगा यही आगे बढ़ेगा तो चलिए नौजवाने लुग न आगे बढ़ेगा आगे काम करेगा लेकिन कई बार मजबूरिया रही होंगी इनकी जैसे दश्रत की मजबूरी थी राज़ा दश्रत की कि राम को जो है बनवास जो है भेज दिया गया लेकिन उस बात को हम मांते हैं कि हम बनवास नहीं हैं बलकि हम को इन्होंने भेजा हैं जन्ता के बीच उनके सुख और दुख के भागिदार बढ甚 54 वह पहले बारे इंपने से दूर कीुए हूँ भी क्या मजबूरिया रही हमक को पता किसी को नहीं पता क्या मजबूरियां रही लेकिन इन्हों ने पहली बार जब दूर किया तो एक ही बात निकल के आया क्या राप निकल के आया कि आप जो है इंप्स्पेर है मुठादमा है केस जब दुबाड़ा γरों अपनाने का काम किया तो इन्हों ने कहा कि इसा BJP वहला सब फसाने का काम करता है CD और CVI लगा देने का काम करता है थेखिए हमको आपको इसदेते हैं और आगे भी देते रहेंगे लेकिन भी बात समझना पड़ेगा और दिहार की जता ये जानना चाहती है कि आप आखिर ऐसा क्या कारण है कि आप कभी इधर रहते हैं कभी उधर रहते हैं यह तो सब लोग जानना चाहता है सब लोग की इच्छा आखिर क्या ऐसा हो गया कि आपको यह लेना पड़ा दो हजार बीस का हम लोग शुनाओ जीद करके आएं मात्र वैमानी के बाद 12,000 का डिफ्रेंस था पूरे महांगर बंदर और एंडिये में आप क्यों छोर के आएं आपने यहीं बोला था न कि हम एंडिये इसलिए छोर रह हैं क्योंकि हमारे पार्टी को तोरा जा रहा है हमारे विधायकों को प्रलोभन दिया जा रहा है और आपने यह कहा था मर जाएंगे मिट जाएंगी तो आप कहते ही रहते हैं हमेशा लगतारी कहते रहते हैं उस पे उस पे हम नहीं जाएंगे लेकिन आपने तो यह कहा था क वेल्गी भाई हम लोगों का कि लक्ष रप्धान मंत्री बनना है ना किसी को मुक्ष मंत्री बनना थेश भर के विपक्षों को डोल बंद करके जो ताना शाह उसको दुबारा नहीं आने देना है इसलिए ना पायते और आप जब गवरणर हाउस गए मुह्वरे मोंस पर जीजब आप पहल आई तो आपने का आपका मन नहीं लग रहा सा अ कि आपने है कि मन नहीं लग रहा साथ कि यूतर विखले लेकित थे डिक सब्सक्राम work म हम लोग ने मुंकिम करके दिखाने के काम किया आपने दो हजार बीस के चुनाओं में क्या कहा था जूट मत बोलिएगा देखिए हम आप लोग से उमर में छोटे अपने बाप के पास से लाएगा जेल से पैसा लाएगा नुकली बाटेगा और संभाव है क्या बोले थे और हमने उस समय चुनाओं के दौरान रोजगार पर विशेश तूट पर हमने बोले था हमने साइटिपिक अधिन किया रिक्पदे हैं इतनी इतनी है उसको हम लोग जो है भरने का काम करेंगे हम को तो की इस बात का नहीं है कि हम लोग विपक्षे में हैं हमको तो खुशी है कि उन सत्रा महिनों में जो देश में किसी सरकार ने ने किया उसको हमारी मागण बंसना सरकार ने कर दे ना काम किया आप बताईए आप को याद होगा जब आप बीजेपी को धोखा देना चाहा रहे थे हम तो नहीं आना आप के साथ आना चाहते थे यह बात हम आपको कहे भी थे कि हम तो नहीं आना चाहते हैं मुख्मंत्री जी लेकिं देश भर के सभी नेताओं का दबाव है कि भाई एक बार 2024 के चुनाव में हम लोग एक जुट हो जाएं और एक जुट होकर के मोदी जी को हराने का काम करें तब हमने क्या का था मुख्म्त्री जी याद है विजय जी है आप भी सामने हैं हम कहते हैं मुख्म procent्री जी हम सरकार में नहीं आएंगे हम बाहर रहे करके आपको सबस्थत देंगे और आपके सरकार को कोई खत्रा नहीं होगा आप चलाइए सरकार निफिकल होकर के चलाइए कि हम लोगों का भी लख्ष है कि भाजपा को देश से भगाने का क्राम करें संप्रदाइश सक्तियों को इसलिए ना हम लोग एक साथ आये और तो कोई कारण नहीं था अब हम को बताना हम नहीं चाहते हैं कि दश्रत तो नहीं चाहते थे राम बनवाज जा लेगे इनके कई जरूर चाहती थी कि राम जो है बनवाज चले जाए मुख्यमंत्री जी आप हमको बेटा कहे हैं हम चाहते हैं कि आप लंबी उमर रहिए और जो सिल्षिला आपने चलाया था उसको जरूर आगे चलाईए उसमें हमारा समथन रहेगा रोजगार बाटिये नौकली बाटि जो खंधी मैदन से आपने अलांद किया था लेकिन के कई को भी पहचानी कौन कौन के कई बैठा हुआ है आपके पार समराज चौदरी ची पगड़ी पहनते हैं फाल तो एक पहनते हैं उतारने का बात करते हैं इसाब करो फिर उनका सुटिंग चल रहा है मोदे अब बांद लिए पगड़ी चलो हाँ मैदान में आप खोलिए गाउ अन्हें अरे हम कोई गरत मात लिए शुलो या नवीन जी शुदियत ना पठ दिर्मान मिल जाए बहुत कृपा होगी आप आगे काम की जेगा बठेंगा तो पाध्यार को दे बेढ़ आपके आप जब बोलेगा इधर से लेको बोलेगा आप सामधिसत बनाई रखे हमें विश्वास है कि हमारे एक और चाचा विजिंदर जी बैठे है यहाँ हमको जरूर लगता कि इन्होंने जरूर शला दियोगी सब्राट चौदरी जी को पगड़ी उतार लो दिये की नहीं दिये आप तो हमको शला देते थे हमको पटा है आप उसके मन में भी पी रहा है गर्द है लेकिन आप एकदम अपने निर्टा के साथ जो निर्णय है उसी में लेते हैं लेकिन निर्टा तो निर्णय लेते हैं साथ देना चाहिए लेकिन कभी कोई सला और एक स्टैंड भी लेना चाहिए कि कोई गलत निर्णय ना हो इससे नेता का ही नुक्सान होता इससे नेता का ही नुक्सान होगा तो इस बात की तो हमको चिंता रहेगी अभी समराज शौधरी जी क्या-क्या बोलते थे उस पर हम नहीं जाना चाहेंगे लेकिन समराज शौधरी जी के पिता भी हमारे दल में रहें और उन पार शब्द मु पूड़ा बिहार बच्चा बच्चा से पूछ लिजे कि कि अधर कोई ऐसा दो सुन तो नो भाई किसी भी बिहार में बच्चा-बच्चा से पूछ लिजे कि क्या होने जाएगा नितीज जी पर भड़ोसा है कि नहीं है वो क्या-क्या शब्द का प्रयोग करेंगी जो हम लेना नहीं चाहते हैं और मोदी जी का गैरंटी तो बहुत मजबूत वाला गैरंटी है ए मोधी जी के गैरंटी वालो क्या मोधी जी गैरंटी लेंगे फिट से पल्टेंगे कि ने पल्टेंगे जरा बता के दिखा दो बताईए मोधी जी के गैरंटी वालो बताओ बताईए पल्टेंगे कि ने पल्टेंगे मोधी जी का गैरंटी खेर हमको इसकी चिंता नहीं है विजे समराठ चौधरी जी विजे शिराजी जब जहां चेर पे थे व्याकुल मत हो ये खूब जोरी है आप लोगों का कमाल का लगे रही है लेकिन आप लोग तो क्या-क्या बोलते थे अब उसके तो हमको बठाने का ज़रोत नहीं है सब लोग जानते हैं कि बतवा क्या दुबारत तिवारा जो है रटा जाए कहा जाए इसका कोई मतलब नहीं लेकिन एक बात समझ लीजिए कि नितीश कुभार जी आधर दिये हैं कम से कम एक बार बतात को देते हैं कि हम नहीं र बढ़ा दल हमारा है कम से करें गुलां के बोल देना जाए कोड़ों आपको हम कुछ कहते हैं आप बताई हम आपको कुछ कहें हैं कितना अच्छा हम लोग बात चीद करते थे हर चीद करते थे लेकिन अब चलिए ठीक है अच्छे पल को तो हम जिंदीगी भर याद करेंगे सुजोग को रखेंगे उसमें हमेरे मन में कोई खोट देगे और हम लोग एकदम मजबूती के साथ उटा गार के खड़े हैं कि आपने जो संकल मौने मुख्मत्री जी आज तो आप से हम कही सकते हैं आप तो बुलाएं ने खुदी चले गए गवर दाराउस लेकिन आज हम इतना तो आप से कह सकते हैं इतना बात तो कह सकते थे आप उला लेते हम लोग बात कर लेते नहीं है ठीक है तो उसका भी विवस्था कर देते हैं अगर हमारे सरकार से हमारे मंत्रियों से तिकत है तो फिर से बाहर से समठत दे रेते और कोई माई कालाल हिला देता उस सरकार अग्राटों इमने शंका बत पालिएका जब हमने आपसे कमिटमेंट कर दिया थो मन में कभी भी शंका आपके मन में भी हम बोलते हैं कोई कान्फुजन होगा तो बुला करके बात कर लिए हैं तूल कर लिजे क्यों कि क्योंके हम आम को अपना परिवार समस्ते हैं हम लोग समाजवारे बाई परिवार के मुक्षवंत्री जी से दो आप जहनिदा लेकर के चले थे कि मोदी जी को देश पे लोगना है आपका भतीजा जंदा उठा करके अधिकल पिहार पर रॉकते करने का लिए कोई ये कोई पहली बार नहीं है। ये कोई पहली बार नहीं है मुख्षमंत्री जी जो आप लोगों के साथ हम लग रहे हैं ले हमारे साथ कांग्रेस है माले है बहागर बंदर हम लोगों ने बनाया था 2020 में और 2020 में तो क्या रिजल्ट हुआ था उसी के ना पीराज मुक्मंत्री जी कहें कि तीसरी नबर का पार्टी हो गया और चर्चा तो बजार में भी चल रहा है आप मुक्मंत्री जी एक और पूरी बिहार की जंता मीडिया के साथ ही है अरे कबजा छुड़वाने चले थे अब तो खुदी कबजा इन पर हो गया अब देख लिजे लेकिन लेकिन जितने मीडिया की लोग है अरे कबजा ना हो गया है हां आप लोगों पर कुछ लिखने देगा कुछ बोलने देगा तो अब तो कबजा अफी पर हो गया है खैर जो भी अमिचा जी कहते ने हमारा तो दर्वाजा बद्द है खैर उनका क्या उनके बात में दम है हम लोग जो कहते हैं वो करते हैं और हम लोगों ने 17 महीने काम करकर के दिखाने का काम किया है